स्वागत और अभिनंदन। कैसे हैं आप सभी लोग? इस वीडियो के सौजन्य से आप लोगों को हम बताना चाहेंगे कि आसन आसन, प्राणायाम और exercise अर्थात व्यायाम, किसी भी तरह का व्यायाम, ओके, इन तीन को बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। आप कहेंगे कि गुरुदेव ये आप क्या कह रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से? आपने बहुत सारी वीडियो exercise के ऊपर बनाई है, प्राणायाम के ऊपर बनाई है, और आज इस वीडियो में आप कह रहे हैं कि प्राणायाम नहीं करना चाहिए, आसन नहीं करना चाहिए, व्यायाम नहीं करना चाहिए। तो इसमें आपको बिल्कुल भी भाइयों हैरान होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कुछ समय ऐसे होते हैं जिन समयों पर आपके लिए व्यायाम और प्राणायाम और कोई भी योगासन लाभ के स्थान पर आपको हानिकारक सिद्ध हो सकता है। समझ रहे हैं ना आप लोग हम क्या कहना चाह रहे हैं? आसन, प्राणायाम और व्यायाम दो सूत्र हैं, ये किसी विद्वान के बोले हुए हैं, ये हमारे सूत्र नहीं हैं। उस विद्वान ने कहा है, एक बहुत पुराने विद्वान हुए हैं, कि जब आप थके हुए हों, जब आप थके हुए हों तो आपको किसी भी प्रकार की कसरत, व्यायाम या प्राणायाम या योगासन करने से बचना चाहिए, क्योंकि हम व्यायाम शक्ति पाने के लिए करते हैं, शक्ति को संग्रहित करने के लिए प्राणायाम करते हैं, आसन करते हैं। किंतु यदि पहले से ही आप कोई और क्रियाकलाप के कारण, किसी मेहनत मजदूरी के कारण या फिर किसी अन्य कारण से आप थके हुए हैं। अच्छा, थकना भी भाइयों दर्शकों दो तरह का है। पहला है थकना शारीरिक, दूसरा है मानसिक। आपका दिमाग रेस्ट मांग रहा है, आपका शरीर विश्राम मांग रहा है और तुम जिम में चले गए, तो थका होना, थका होने पर, थके, थका होने के बाद आपको व्यायाम करने से, प्राणायाम करने से, योगासन करने से निश्चित रूप से बचना चाहिए। अदरवाइज आपको लेने के देने पड़ सकते हैं, क्योंकि वो पहले ही निचोड़, नींबू की तरह निचोड़ लिया है अपने बॉडी के लिए। ऊपर निचोड़ने से कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप जो है कमजोरी महसूस कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सेक्स करने के बाद यदि आप थकान और कमजोरी महसूस कर रहे हैं और फिर आप दंड मार रहे हैं लंबा चौड़ा, सैकड़ों डंडे मारे पड़े हो। हाँ, अगर कमजोरी नहीं लग रहा है, थका हुआ नहीं लग रहा है, तो आप निश्चित रूप से कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। ये बड़े गहरे अनुभव की बात कह रहे हैं हम आपसे। दूसरा, यदि आप मेहनत मजदूरी करके थके हुए हैं, कंप्यूटर मोबाइल चला करके मानसिक रूप से थके हुए हैं, अगर आप थकान महसूस कर रहे हैं, कमजोरी महसूस कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से आपको रिलैक्सेशन की आवश्यकता है, विश्राम की आवश्यकता है, न कि किसी प्राणायाम या व्यायाम की। हाँ, यदि आपको थकान नहीं, ऊर्जा बल लग रहा है शारीरिक और मानसिक, तो आप कर सकते हैं। तो जब थके हुए हों तो आपको नहीं करना चाहिए, यहाँ पर मैं वर्जित कर रहा हूँ। दूसरा, आप जब छके हुए हों, छके होने का अर्थ है आपका पेट भरा हुआ है, आपका पेट भरा हुआ है और आप उस समय प्राणायाम कर रहे हैं, व्यायाम कर रहे हैं, आसन कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से बड़ा हानिकारक होगा आपकी बॉडी के लिए। छका, छका माने फुलफिल है अगर आपका स्टमक। अगर अब आप कहेंगे कि नाश्ता करे हुए हो, वो छकने में नहीं आता है। अगर नाश्ता करके ही आपने इतना नाश्ता मात्रा में, क्वांटिटी में कर लिया कि पेट बहुत भारी लग रहा है, छका हुआ लग रहा है, जितना कि रोटी से भी नहीं लगता उतना तुमने ठूंस ठूंस के नाश्ता कर लिया, तो वो नाश्ता थोड़े ही है, वो तो आप फुल बिल हो गया आपका स्टमक जो है, तो भी नहीं करना चाहिए। हाँ, यदि वो पच गया है, पच चुका है, तो आप कर सकते हैं।
जब पचा हुआ हो तब व्यायाम करना चाहिए, प्राणायाम करना चाहिए। मैं इसमें थोड़ा अपना अनुभव और गुरुओं का आदेश निर्देश आपको बता देता हूँ कि भोजन करने के जो प्राणायाम है वो कम से कम चार से पाँच घंटे के बाद में, या कम से कम अगर आपने ठूस ठूस के खाया है तब तो छः घंटे के बाद में करना चाहिए। और यदि आपने नॉर्मली किया है भोजन तो कम से कम साढ़े तीन, चार, पाँच घंटे में आप प्राणायाम या कोई भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। और यदि आपने नाश्ता किया है तो आप डेढ़ घंटे बाद भी कर सकते हैं, एक घंटे बाद भी कर सकते हैं। हल्का नाश्ता बोले तो एक बटे चार पेट अगर आपका भरा हुआ है तो, जैसे एक मुट्ठी चना भिगो दिया आपने और सुबह को आप खा रहे हैं तो आप खाते हुए भी हार्ड व्यायाम कर सकते हो, प्राणायाम नहीं, ओके। क्योंकि होता क्या है, जो हम लोग जिम करते हैं, दौड़ लगाते हैं, कभी-कभी मैं अनुभव की बात कह रहा हूँ, ऐसा भी होता है कि पेट बिल्कुल खाली होता है, उस समय अगर दौड़ा दिया जाए, हार्ड वेट लिफ्टिंग करा दिया जाए या कुंगफू कराटे की एक्सरसाइज करा दिया जाए, नॉन चौक लाठी चलवाया जाए, तो मैं अपना अनुभव से बोल रहा हूँ, तो बड़ी कमज़ोरी लगती है। तो इसलिए एक दो केला आप खा सकते हैं, आप थोड़ा बहुत जो ड्राई फ्रूट खा सकते हैं, आप जो है भीगे हुए चना भी जो है दो चार छः दस चम्मच खा सकते हैं, नो प्रॉब्लम, क्योंकि उस समय आपको कमज़ोरी नहीं लगेगी। क्योंकि पेट अगर खाली खाली सा है और फिर आप कसरत करने को डट गए तो ये भी घातक होता है। माने बैलेंस बना के चलना है हमारे लिए, संतुलन के साथ में। तो बहुत छके हुए, बहुत थके हुए लोगों को वर्जित है जब तक कि पाँच पच ना जाए, और बहुत थके होने का मतलब कमजोरी महसूस हो। मेरा विश्वास है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। इस वीडियो को जनहित में अधिक से अधिक शेयर करें ताकि समाज में जागरूकता पैदा हो, लोगों में एक बुद्धिमत्ता विकास, बौद्धिक विकास हो लोगों का, है ना। Thank you so much. मैं कभी ये नहीं कहता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लेकिन ये निश्चित रूप से कहता हूँ कि आपके लिए वीडियो को शेयर अवश्य करना चाहिए। मैं ये भी नहीं कहता हूँ आप लाइक करो, क्या कहें लाइक और डिसलाइक, आपको अच्छा लगेगा आपके जो, क्या आपको बुरा लगेगा आप क्यों लाइक करेंगे, आपको अच्छा लगेगा आप निश्चित रूप से करेंगे, आप कमेंट्स भी करेंगे और आप सब्सक्राइब भी करेंगे जब आपको बेहतर लगेगा तो। लेकिन मैं शेयर करने का आवेदन आपसे निवेदन इसलिए करता हूँ ताकि अच्छी चीज़ें रुकना नहीं चाहिए। हम हिंदू लोगों की कमियाँ हैं भाइयों कि अगर किसी बाबा टाइप ने, बाबा ने बलात्कार कर दिया तो उसकी वीडियो बहुत शेयर किया जाता है। हिंसा बलात्कार की, लड़ाई झगड़े की वीडियो खूब शेयर होते हैं, लेकिन अच्छी चीज़ों को हम छुपा के बैठ जाते हैं। ये क्या है? ये हमारे कृपणता का सूचक है, ये हमारी कंजूसी का सूचक है, ये हमारे स्वार्थीपन हो, स्वार्थी होने का सूचक है, ये सेल्फिशनेस की पहचान है, ये सेल्फिंग नेचर है ये। थैंक यू सो मच. कहने को बहुत कुछ है, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। ओम शांति, ओम क्रांति।